Welcome back to Study Cave. इस वीडियो में आप जानेंगे class 12 की इंग्लिश की flamingo का चैप्टर the last lesson की summary. The last lesson को Alphonse Daudet ने लिखा है। Alphonse Daudet का जन्म 13 मई 1840 को हुआ। यह एक फ्रांसीसी लघु कथाकार और उपन्यासकार थे। उन्हें मुख्य रूप से फ्रांस के दक्षिण में प्रांतीय जीवन की भावुक कहानियों के लेखक के रूप में याद किया जाता है। अपने पूरे जीवन में उन्होंने अन्य लोगों की अपनी टिप्पणियों को छोटी नोटबुक में दर्ज किया, जिसे उन्होंने प्रेरणा के भंडार के रूप में इस्तेमाल किया। डॉडेट परस्पर विरोधी तत्वों के संश्लेषण का प्रतिनिधित्व करते हैं और जीवन के उनके वास्तविक अनुभव हर सामाजिक स्तर पर और यात्रा के दौरान उनके प्राकृतिक उपहारों को विकसित करने में मदद करते हैं। उनकी प्रमुख कृतियों में तस्तेन, ले पेटिट चोस, in the land of pain और the last lesson शामिल है। The last lesson लेखक Alphonse Daudet का है। The last lesson में लेखक वर्ष 1870 के बारे में घटनाओं का वर्णन करते हैं, जब फ्रांस को बिस्मार्क के नेतृत्व वाली प्रशिया सेना ने कब्जा कर लिया था। इसके अलावा लोरेन और अल्सैस जिले प्रशिया शासन के अधीन थे। इन दो जिलों में फ्रेंच पढ़ाना बंद कर दिया गया था। फ्रांसीसी शिक्षकों के जाने का आदेश था। नतीजतन एम हामेल अपने पुराने स्कूल में रहने में सक्षम नहीं थे। इसके बावजूद उनसे आखिरी सबक भक्ति और ईमानदारी से भरा था। एम हैमेल का एक छात्र उनसे डरता था। उस दिन स्कूल आने पर इस छात्र से सजा का अंदेशा था। हालांकि उन्होंने सीखा कि यह उनका आखिरी सबक होगा। जल्द ही उन्हें इस विषय के महत्व का एहसास हुआ। यह कहानी हमें दिखाती है कि जब लोग अपनी भाषा नहीं सीखते तो कैसा महसूस करते हैं। इस कहानी का वर्णन एक फ्रांसीसी लड़के फ्रांस द्वारा किया गया है। फ्रांस एक आलसी लड़का है। हालांकि अपने आलस्य के बावजूद फ्रांस खेलना पसंद करता है और एक संवेदनशील स्वभाव का है। इसके अलावा फ्रांस अपने स्कूल में अपने शिक्षक एम हैमेल से नफरत करता है और उसे फ्रेंच का अध्ययन करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। फ्रांस के अल्सैस और लोरेन जिलों को अपने अधिकार में लेने के बाद बर्लिन से एक आदेश आया है कि वहां के स्कूलों में फ्रेंच के बजाय जर्मन भाषा पढ़ाई जाए। इसके अलावा यह स्कूल के फ्रांसीसी शिक्षक एम हैमेल का अंतिम दिन है। यह शिक्षक 40 साल से वहां काम कर रहे थे। इसके अलावा शिक्षक में देशभक्ति की भावना है। वह विषाद और शोक से भी भरा है। गांव के लोग भी उनके the last lesson में भाग लेते हैं ताकि उनका सम्मान किया जा सके।
गांव पछता रहा है और दुखी है कि उन्होंने बचपन में अपनी मातृभाषा नहीं सीखी। फ्रांस को एक बड़ा झटका लगता है जब उसे पता चलता है कि फ्रेंच में यह उसका आखिरी पाठ है। वह चौंक गया क्योंकि वह फ्रेंच नहीं जानता। इसके अलावा the last lesson के बारे में जानने पर फ्रेंच सीखने के लिए उसमें अचानक रुचि पैदा होती है। इसके अलावा वह सावधानीपूर्वक ध्यान देता है और इस अंतिम दिन सिखाई गई हर चीज को सीखता है। तुरंत उसे शिक्षक एम हामेल के प्रति लगाव पैदा हो जाता है। उनके प्रति उसकी घृणा की भावनाएं अचानक समाप्त हो गई। इसके अलावा फ्रांज अपने शिक्षक की कड़ी मेहनत और ईमानदारी के लिए सम्मान विकसित करता है। फ्रांज अपने पाठ को पढ़ने में असमर्थ होने के कारण दुखी और शर्मिंदा है। हेमल बताते हैं कि सीखने की उत्सुकता की कमी के कारण वे सभी दोषी हैं। इसके अलावा वह खुद को भी इस गलती में शामिल करते हैं। वह उन्हें पढ़ाने में ईमानदारी की कमी के लिए खुद को दोषी मानते हैं। फ्रेंच भाषा के लिए उनकी प्रशंसा में उनकी देशभक्ति का प्रतिबिंब है। उनका कहना है कि फ्रेंच भाषा दुनिया की सबसे तार्किक और खूबसूरत भाषा है। ऐसा लगता है कि इस मौके पर एम हामेल इमोशनल हो गए। इसके अलावा वह कक्षा को अपनी भाषा की रक्षा करने के लिए कहते हैं। उनका कहना है कि अपनी भाषा के करीब होना गुलामी के चंगुल से बचने का एक तरीका है। यह भाषा उन्हें जर्मनों से आज़ादी दिलाने में मदद करेगी। लोग अपनी मातृभाषा के महत्व को समझते हैं। इसके अलावा उन्हें लगता है कि उनकी हार का कारण अशिक्षा है। फ्रांस को लगता है कि किसी व्यक्ति से किसी की भाषा को हटाना असंभव है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह कुछ ऐसा है जो एक व्यक्ति के लिए स्वाभाविक है। इसका मतलब यह है कि विपक्ष चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, वे अपनी भाषा को हटाने में नाकाम रहेंगे। तो अंत में the last lesson की summary किसी भी जाति के लिए किसी की भाषा के महत्व को दर्शाता है और इसे सुरक्षित रखना क्यों महत्वपूर्ण है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको class 12 English की flamingo की playlist मिल जाएगी। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर अभी तक आपने Study Cave को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके।